तो दोस्तों स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। आ, मेरी तरह आप में से कई लोग जो हैं सोचते होंगे कि ऑनलाइन जितनी भी सी ओ टू Airguns मिल रही हैं जो कि ओरिजिनल गन्स की तरह दिखती हैं, मतलब उसमें बिल्कुल डिक्टो बनी हुई होती है, एकदम रेप्लिका होती है। जैसे टेन फोगलियो की नाइनटीन इलेवन की बात करें जो कि वर्ल्ड वॉर वन और वर्ल्ड वॉर टू में यूज़ की गई थी, तो और, और आज भी बी एस एफ और पुलिस वाले यूज़ करते हैं ये वाली गन को। तो इस तरह की गन है जिसका आ, मतलब वर्किंग जो फंक्शनिंग है बिल्कुल एकदम ऐसा लगता है कि ओरिजिनल फायर आर्म आप यूज़ कर रहे हैं। तो ये सी ओ टू गन्स जो हैं इतनी बढ़िया जो बनाई हुई हैं, तो आप लोगों का भी मन करता होगा कि क्यों ना इनको ख़रीदा जाए और ओरिजिनल वेपन्स की तरह रखा जाए। जैसे ये वेबली की मार्क्सिस सिक्स रिवॉल्वर है, ये पूरी तरह से जो मार्क सिक्स सर्विस रिवॉल्वर आती थी उसकी रेप्लिका है, छः इंच का बैरल है और आप इसको अगर होल्स्टर में रखते हैं तो ऐसा लगता है कि एकदम ओरिजिनल रिवॉल्वर आप लेके घूम रहे हैं। और सबसे अच्छी बात कि इसके अंदर ब्लैंक राउंड्स यूज़ होते हैं जो कि ओरिजिनल बुलेट की तरह ही लगते हैं और उन राउंड्स के अंदर आप अपने पैलेट्स डालते हैं। तो जब भी आप शूट करते हैं, आप अगर राउंड्स निकाल के डालेंगे तो ऐसा लगेगा कि ओरिजिनल रिवॉल्वर आप यूज़ कर रहे हैं पॉइंट फोर फाइव कैलिबर की। तो ये सब चीज़ें हैं तो लोगों का मन करता है कि यार ले लें, लेकिन और ये भी सोचते हैं, जैसे आप फ़ोटो में देखते हैं कि फ़ोटो के अंदर आप साइड में उसको लगा के घूम लें, क्योंकि भाई एयरगन के लिए लाइसेंस की ज़रूरत तो पड़ती नहीं है, तो इसको लेके घूमा जा सकता है ना, यही सोचते हैं। लेकिन ऐसा नहीं है, इनके पीछे कुछ कानून है जिन कानून का आपको ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। अगर आप उन कानूनों का ध्यान नहीं रखेंगे, उन कानूनों का पालन नहीं करेंगे तो आपके ऊपर arms act की धाराएं लग सकती हैं। जी हाँ, जो कि एक असली आर्म यूज़ करने में, जो कि एक असली हथियार यूज़ करने पे जो धाराएं लगती है, वही धाराएं इन गन्स को यूज़ करने में भी आपके ऊपर लग सकती हैं अगर कुछ गलतियां आप करते हैं तो। तो आज इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताऊंगा कि एक तो इन गन को यूज़ करने के लिए क्या-क्या नियम हैं, बात करेंगे डूज़ एंड डोंट्स क्या हैं एयर गन्स को यूज़ करने के, क्या-क्या परमिटेड bore हैं, मतलब आपके जो पैलेट की साइज़ है, जो आपके गन का बैरल है वो किस साइज़ का हो सकता है, परमिटेड क्या है, Licensed और नॉन Licensed Airguns के टाइप क्या है। जी हाँ, एयर गन के लिए भी कुछ Airguns के लिए लाइसेंस लगता है, तो वो कौन-कौन सी एयर गन है जो बिना लाइसेंस के ले सकते हैं, कौन-कौन सी एयर गन है जिनके लिए लाइसेंस लगेगा। हम इसमें ये भी बात करेंगे कि अगर आपको पुलिस रोकती है और आपसे पूछताछ करती है तो आपको क्या जवाब देना है एयर गन के लिए, इसके अलावा हम ये बात करेंगे कि फायर arms act और आर्म्स रूल के कौन-कौन से रिलेवेंट सेक्शन हैं जिनमें ये लिखा हुआ है कि आप Airgun का इस्तेमाल कर सकते हैं और किन-किन कंडीशन में इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसके अलावा इसी पेज पे आपको मिलेगा डाउनलोडेबल कॉपी, जो arms act की जो कॉपी है वो आपको मिलेगी, है ना। arms act है और आर्म्स रूल्स की जो कॉपी है वो आपको मिलेगी। तो ये सभी चीज़ें हम लोग आगे की वीडियो में बात करेंगे। इस पूरी इन्फॉर्मेशन को कलेक्ट करने के लिए हम लोगों ने सिर्फ आपसे एक forty nine rupees, minimum forty nine rupees का डोनेशन हम लोग ले रहे हैं। ये डोनेशन इसलिए यूज़ हो रहा है क्योंकि इतनी सारी जो वेबसाइट्स बनाते हैं इन सब के लिए हमें पैसा लगता है, हमें मंथ ईयरली इनका मेंटेनेंस चार्जेस और सब्सक्रिप्शन चार्जेस और होस्टिंग चार्जेस देने होते हैं। तो ये सारी चीज़ें जो है आपकी, ये आपकी इन्फॉर्मेशन जो हम लोग आपको देना चाह रहे हैं, इन सबको देने के लिए हमें एक खर्चा लगता है, तो उसी के लिए हम लोग डोनेशन लेते हैं। आपको ये सारी इन्फॉर्मेशन चाहिए हो तो ओनली मात्र फोर्टी नाइन रुपीज़ का डोनेशन है। और दोस्तों मेरे हिसाब से फोर्टी नाइन रुपीज़ का डोनेशन कोई बहुत ज़्यादा महंगा नहीं है। हम लोग ऐसे ही इतना खर्चा कर देते हैं कहीं पे, और जिस इन्फॉर्मेशन, जो इन्फॉर्मेशन आपको जेल होने से बचा सकती है, जिस इन्फॉर्मेशन से आप किसी भी arms act के नियम को तोड़ने से बच सकते हैं, उसके लिए मेरे हिसाब से पचास रुपये कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। लोग गलती करके फिर लाखों रुपए भर देते हैं जुर्माने और जेल जाने से बचने के लिए। तो मेरे हिसाब से पचास रुपये बहुत मामूली सी चीज़ है, लेकिन हम इसके लिए किसी को फोर्स नहीं करते हैं, पूरी तरह से स्वैच्छिक है। आप चाहें तो डोनेट करें, नहीं चाहें तो कोई बात नहीं।
तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अब आप जाइए, वहाँ पे आपको एक लिंक मिलेगा। उस लिंक पे आप क्लिक करेंगे तो आपको डोनेशन पेज पे आप चले जाएंगे। वहाँ मिनिमम फोर्टी नाइन रुपीज़ का आपको डोनेशन करना है और उस डोनेशन को करते ही आप एक नेक्स्ट पेज पे चले जाएंगे जहाँ पे आपको ये सारी इन्फॉर्मेशन मिलेगी। किसी भी तरह की प्रॉब्लम होने पर आप हमें ईमेल, हमारा जो मेल आईडी आपको स्क्रीन पे दिख रहा है उस पर आप मेल कर सकते हैं और हम आपको पूरी तरह से हेल्प करेंगे।